तो यहाँ पर दोस्तों जब भी आप एयरड्रॉइड को कनेक्ट करने की कोशिश करते हो तो कभी ना कभी आपके पास ये प्रॉब्लम ज़रूर से आया होगा। एंड आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी के साथ इसका सोल्यूशन मैं बताने वाला हूँ। तो आपने इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और चैनल पर नया हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ और मेरे चैनल पर जाकर देखिएगा बहुत सारी वीडियोस आपको एयरड्रॉइड के रिलेटेड मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अभी यहाँ पर दोस्तों हम एग्जाम्पल के तौर पर सारी बातें समझेंगे। मान के चलिए ये आपका मोबाइल है और ये आपके बच्चे का मोबाइल है। तो जब आप अपने मोबाइल में यहाँ पर ईमेल और पासवर्ड डाल के कनेक्ट करने की कोशिश करते हो तो आपके पास ये कनेक्ट नहीं होता। अभी ये कनेक्ट क्यों नहीं होता वो मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि दोस्तों जब भी आप अपने बच्चे के फ़ोन में एयरड्रॉइड इंस्टॉल करते हो तो आप वहाँ पर एक प्रॉब्लम को शेयर देते हो। वो मैं आपको बताता हूँ कि क्या चीज़ आप शेयर देते हो, ठीक है। तो मान के चलिए जैसे मैंने एयरड्रॉइड को इंस्टॉल कर दिया, इंस्टॉल करने के बाद आप क्या करते हो, यहाँ पर नोटिफिकेशन जो होती है, ये जो नोटिफिकेशन आ रही है, आप इसको डिसेबल करने की कोशिश करते हो। मान के चलिए यहाँ पर आपको डिसेबल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर क्लिक किया एंड यहाँ पर आपको ये वाला इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ है Airdroid is running in the background, disable may be stop. अगर आप मतलब कि यहाँ पर नोटिफिकेशन को बंद करते हो, डिसेबल करते हो, तो ये आपका एयरड्रॉइड बंद हो जाता है, कभी भी ये कनेक्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है। अभी ये इसका मेन जो है प्रॉब्लम होता है, ठीक है। जब भी कोई बंदा न्यू बंदा होता है और एयरड्रॉइड को इंस्टॉल करता है तो ये जो है उसको होता है कि ये नोटिफिकेशन बार बार आ रहा है, वो यहाँ पर डिसेबल कर देता है इस नोटिफिकेशन को। डिसेबल करते अनुसार ही ये जो है आप जैसे ओके करते हो तो अभी जो एयरड्रॉइड है वो आपका कनेक्ट ही नहीं होगा, चाहे आप कुछ भी कर लो, चाहे इंटरनेट बढ़िया चल रहा है या नहीं चल रहा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अभी इसका सोल्यूशन है कि आपको जो नोटिफिकेशन है इसकी हाइड करने का, वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया, वो वीडियो देख लेना। उस तरीके के जरिए आप इस नोटिफिकेशन को हाइड करना, जैसे कि यहाँ पर मैंने किया था, ऐसे आप मत करना, ठीक है। ये एक मेन कारण होता है इसका। एंड अभी दोस्तों मान के चलिए मैं एयरड्रॉइड को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आप देख पाओगे यहाँ पर आ जाएगा नोटिफिकेशन। अभी दोस्तों इंटरनेट ऑन नहीं है तो मैं इंटरनेट ऑन कर देता हूँ एंड यहाँ पर अभी नोटिफिकेशन आ जाएगा, एयरड्रॉइड is running लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो ये आ गया एंड यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो एयरड्रॉइड रनिंग लिखा हुआ आ गया, ठीक है। तो ये जो है मेन कारण होता है कि आप ये डिसेबल कर देते हो, उसके कारण ये काम करना बंद कर देता है। तो नोटिफिकेशन को कैसे हाइड करना है उसका मैंने वीडियो बना दिया है, वो वीडियो देख लेना। और आपने ये जो चीज़ मैंने आपको बताई है इसको अवॉइड करना है, ये बिल्कुल भी नहीं करना है। अभी दोस्तों मैं reconnect करूँगा तो यहाँ पर आसानी से ये कनेक्ट हो जाएगा, आप देख पाओगे यहाँ पर कनेक्ट हो गया, ठीक है। लेकिन अभी नोटिफिकेशन यहाँ पर आ जाएगा कि कनेक्टिंग टू सैमसंग मोबाइल, ठीक है। तो नोटिफिकेशन चला गया आपके बच्चे को। तो ये चीज़ बंद करने के लिए मैंने वीडियो बना रखा है, वो देख लीजिएगा, ठीक है। एंड मैं बार बार इसीलिए बोलता हूँ क्योंकि कई बंदों को ये समझ नहीं आता, तो इसलिए मैं बार बार रिपीट करने की कोशिश करता हूँ। और अगर दोस्तों आपको इसका प्रीमियम प्लान चाहिए तो मुझे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
आपका जो प्लान है मैं उसी पर एक्टिव कर दूंगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप खुद से प्लान एक्टिव करते हो तो वो एक्टिव नहीं होगा। अगर एक्टिव हो भी जाता तो आपको बैंक को तीन से चार हज़ार रुपये हर मंथ पे करने पड़ेंगे और वहाँ पर ऑटो डेबिट लग जाएगा, जिसके कारण आपका जो बैंक बैलेंस है ऑटोमेटिकली कटना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। अगर आपका प्रीमियम प्लान कराना चाहते हो तो मुझे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।